दोस्तों, आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो रहेगा John Mandeville के ऊपर। दोस्तों, इन्हों ये कोई एक बहुत बड़े ही रिनाउंड राइटर नहीं है, इन्होंने एक माइनर सा वर्क लिखा है जो कि, और वो वर्क भी नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चूंकि ये बहुत सारे बुक में मेंशन किए गए हैं और ये एज ऑफ चौसर यानी कि जब चौसर का एज चल रहा था उस वक्त के राइटर हैं और उस वक्त बहुत सारा बुक पब्लिश नहीं हुआ था, तो इसलिए ये थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इनसे ज़्यादा कोई क्वेश्चन बना नहीं है, मुझे तो एक भी क्वेश्चन मिला नहीं है इनके ऊपर। फिर भी मैंने कुछ बुक जैसे अरिहंत जब मैं पढ़ रहा था उसमें John Mandeville जो थे वो मेंशन थे, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दी जाए। तो इस वीडियो में उनके कुछ की कंसेप्ट को देखेंगे और, और कुछ एमसीक्यू हम लोग देखेंगे जो कि नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम लोग और आगे बढ़ाते हैं। तो, अ, दोस्तों, इन्होंने किया क्या कि जब 1322 ईस्वी चल रहा था उस वक्त उन्होंने सी को क्रॉस किया। अब दोस्तों, अ, मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरी ज़्यादातर जो वीडियो होती है उसमें मैं जो राइटर होते हैं उनको मैं, अ, उनका जो डेथ है और जो, अ, जन्म है वो कब जन्म लिए थे और कब उनका मृत्यु हुआ, मैं इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करता, क्योंकि इनसे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते नहीं है। हार्डली एक क्वेश्चन आएगा और वो और शायद नहीं भी आएगा। तो ये जानना इम्पोर्टेंट नहीं है कि वो कब जन्म लिए कब उनकी मृत्यु हुई। हाँ, कुछ राइटर हैं जैसे विलियम शेक्सपियर हो गए, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ हो गए, पर्सी बिश शेली, तो कुछ रिनाउंड राइटर हैं जिनके आप डेट ऑफ बर्थ और कब वो डेट की वो याद कर सकते हो। लेकिन जो माइनर कैरेक्टर हैं ना, उनका जो की कंसेप्ट है सिर्फ हम अगर वो जान लें तो वो काफ़ी है। तो इसीलिए मैं ज़्यादातर राइटर जो माइनर राइटर होते हैं मैं उनका जो, अ, जन्मदिन है और मृत्यु है वो मैं मेंशन नहीं करता। तो दोस्तों, पहला जो इसमें टॉप, अ, पॉइंट है वो ये है कि जो John Mandeville थे वो 1322 ईस्वी में उन्होंने समुद्र को क्रॉस किया। उन्होंने बहुत सारे समुद्र को क्रॉस किया था, बहुत सारे समुद्र में वो घूमे थे और उन्होंने टर्की, सीरिया, अरबिया और लिब्रा का उन्होंने एक्सप्लोर किया। तो ये जो कंट्री है जैसे कि टर्की हो गया, सीरिया हो गया, अरबिया हो गया, लिब्रा हुआ, इसको उन्होंने एक्सप्लोर किया था। अब जब ये इन देशों में जाकर घूमे, इसको जब उन्होंने एक्सप्लोर किया तो जो उनका एक्सपीरियंस है वो उन्होंने इस वर्क में यानी कि travel of sir John Mandeville में वो सारे के सारे एक्सपीरियंस को इस बुक में उन्होंने लिख दिया। ये जो बुक है वो 1356 में फ्रेंच में पब्लिश हुआ और 1375 में ये इंग्लिश में पब्लिश हुआ। ठीक है, अब जो अगला पॉइंट है वो ये है कि क्रिस्टोफर कोलंबस जो कि एक बहुत बड़े एक्सप्लोरर थे वो इस वर्क से बहुत ज़्यादा पब्लिश हुए थे और इस वर्क से पब्लिश होने के बाद ही उन्होंने इंडिया का खोज किया। तो क्रिस्टोफर कोलंबस जो थे वो the travel of sir John Mandeville से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे।
अगला जो टॉप, सॉरी, अगला जो पॉइंट है वो ये है कि मार्को पोलो, मार्को पोलो जो थे उन्होंने इस बुक से इंस्पायर होकर एक वर्क लिखा जिसका कि नाम है ट्रैवल। दोस्तों इससे ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है उनके लाइफ के बारे में जानना, और इससे ज़्यादा आप कुछ और जान भी नहीं सकते हो इनके बारे में, क्योंकि ये बहुत ही एक छोटे राइटर हैं। तो इसके बाद यही सारा की कंसेप्ट है, और अगर इतना आप याद रखते हो तो बहुत है इनके लिए, John Mandeville के लिए बहुत है। तो अब नेक्स्ट हम लोग कुछ एमसीक्यू को देखते हैं। दोस्तों पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि Madeline is a character in, तो मैडलिन जो है वो किस वर्क में आपको कैरेक्टर के रूप में देखने के लिए मिलेगा, जिसका कि आंसर है किट्स का the Eve of Saint Agnes. तो जो किट्स का वर्क है the Eve of Saint Agnes, उसमें ये कैरेक्टर है मैडलिन। अगला question, which year is seen as the start of the age of railways in England. तो जो रेलवेज था वो इंग्लैंड में कब स्टार्ट हुआ, यानी कि किस साल में वो स्टार्ट हुआ, और उसका आंसर है 1825। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the witch of Atlas is a major work by. तो ये जो वर्क है द विच ऑफ एटलस, ये ये वर्क जो है वो किसने लिखा, और इसका आंसर है पर्सी बुशी शेली। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि who is the author of the lives of the novelist. तो ये जो वर्क है the life of the novelist, ये किसके द्वारा लिखा गया है, और इसका आंसर है वॉल्टर स्कॉट। अगला क्वेश्चन है friends, who wrote the poem the French Revolution originally intended to be in seven books but the only one books of his survives. तो इसका मतलब ये है कि जो फ्रेंच रिवोल्यूशन वर्क है वो वास्तव में तो सात बुक में लिखा जाना था, मतलब सात बुक में इसको पब्लिश कराना करवाया जाना था, लेकिन सिर्फ इसका एक ही बुक सर्वाइव जो है, एक ही बुक इसका सर्वाइव कर पाया। तो द फ्रेंच रिवोल्यूशन ये वास्तव में किसने लिखा था, और इसका आंसर है विलियम ब्लैक। तो दोस्तों आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो यहीं पे समाप्त होता है, और वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।